Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma के Best friend ने खोला tunisha sharma के जान देने के पीछे की असली वजह का कारण। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि हादसे के कुछ घंटे पहले क्या कहा था tunisha ने Best friend से। जी हाँ, Best friend ने बताई असली वजह, असली बात। वेल, क्या है ये पूरी खबर और कौन है tunisha sharma का ये Best friend, बताएंगे आपको इस खबर के पीछे की पूरी सच्चाई। लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, हम बात कर रहे हैं ali baba दास्तान काबुल के एक और मेन को एक्टर रूमी खान की। रूमी खान ने एक मीडिया पर्सन को इंटरव्यू देते हुए बताया है कि वो बहुत ज़्यादा इस वक्त हैरत में है। वो अभी भी इस बात पर यकीन नहीं कर पा रहे हैं कि tunisha sharma ने अपनी जान दे दी। वेल, उन्होंने इस बात का खुलासा भी किया कि tunisha sharma ने जब अपनी जान दी उसके कुछ ही घंटे पहले उन्होंने उससे चैट पर बात की थी और उन दोनों के बीच में बातें काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल थी, जिस वजह से वो ज़रा सा भी इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे थे कि tunisha sharma इस तरह से अचानक इतना बड़ा कदम उठा लेंगी। tunisha sharma के साथ रूमी खान का रिश्ता बहुत ही खूबसूरत था। रूमी खान ने बताया कि कुछ ही समय पहले tunisha ने अपने पिता को खो दिया था और tunisha और उनका बॉन्ड बहुत खूबसूरत था। tunisha अक्सर ये कहती थी कि रूमी खान में उसे अपने पिता की झलक दिखाई देती है, जिस वजह से उन दोनों के बीच में बाप बेटी का एक खूबसूरत सा रिश्ता जुड़ गया था। रूमी खान के लिए tunisha sharma बहुत ही ज़्यादा खास थी। वो अक्सर उससे बातें करते रहते थे और उनकी फिल्म में यानी कि कई सारी फिल्मों में जिस तरह से tunisha sharma ने अपनी अदाकारी दिखाई, उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि tunisha sharma बहुत ही पैशनेट थी। अगर उनका करियर देखा जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा ऊंचाइयों की तरफ लगातार बढ़ता जा रहा था। tunisha ने अचानक से ऐसा कदम उठाकर हर किसी को आघात किया है। रूमी खान का ये कहना है कि वो अभी तक इस बात को नहीं भुला पाए हैं, ना इस बात पर यकीन कर पाए हैं कि सच में tunisha sharma ने कुछ ही घंटों के अंदर अंदर इतना बड़ा कदम उठा लिया। यानी कि दोस्तों, इससे ये बात साफ होती है कि tunisha sharma काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन और अकेलेपन का शिकार हुई थी। वो किसी से बातें करके अपना दुख शेयर करना ही नहीं चाहती थी। उन्होंने अपनी जान देने के कुछ वक्त पहले कई लोगों से बात की, लेकिन।